रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेद्से रगुनाथाय नाथाय सीताय पतिय नमह स्री राम लला भगवान के भारत माता के सर्यू माता के जय जय सीता राम रामचंद्राय के आज के सकारिकरम के मुख्यतिते दुनिया के सबसे लोक्प्रिय राजनेता भारत के मान्य प्रधान मंत्री आधनिया स्री नरेंद्र मोदिय जे राष्टिय स्वयम सिवक संके मान्य सरसंग चालक सरदे डॉक्टर मोहन भागवत जे प्रदेश की मान्य राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पटेल जे सिराम जन्भूमी तीर्थ छेतर न्यास के अध्यक्स पूजय महंत निर्थ गोपाल दास जी सिराम जन्भूमी तीर्थ छेतर न्यास के कोसा अध्यक्स पूजय स्वामी गोविंद देवगिरी जी महा सचीव सम्मानेशी चंपत राय जी देश के कोने कोने से यहां पर पधारे पूज्य संत जन अपने अपने छेत्र के नेत्रुत्त देने वाले सभी उपस्तित महानुभाव रामत्सो के इस पावन पर्व के उसर पर आधनिय प्रधानमंत्री जी का मैं आप सबकी ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ इस उसर पर पधारे राश्तिय स्यम स्यवक संग के सरसंग चालक आधनिय डॉक्टर मोहन भागवजी का अन्य समागत अतितियों और महानुभावों का मैं हिर्दै से स्वागत करता हूँ अभिनंदन करता हूँ प्रवुरामलला के भव्य दिव्य और नभ्य धामे बजार बिराजने की आप सभी को कोटी कोटी बधाई 500 वर्सों के लंबे अंतराल के अपरांथ आज के इस चर्चिर्प्रतिक्सित मौके पर अंतर मन में भावने कुछ ऐसी है क्यों ये ब्यक्त करने के लिए सब्द नहीं मिलने हैं मन भावुक है भावविबोर है भावविवल है निश्चित रूप से आप सब भी ऐसा मैसूस कर रहे होंगे आज सेत्यासिक और त्यंत पावन असवर पर भारत का हर नगर हर ग्राम अयोध्याधाम है हर मार्ग से राम जनभूमि की ओर आ रहा है हर मन में राम नाम है हर आख हर्स और संतोस के आंसु से भीका है हर जिवा राम राम जप रही है रोम रोम में राम रमे है पुरा राष्ट राम में है ऐसा लगता है हम त्रेता युग में आ गए है आज रगु नंदन रागो रामलला हमारे हिर्दय के भावों से भरे संकल्प सुरूप सिंगहासन पर विराज रहे हैं आज हर रामभक्त के हिर्दय में प्रसंता है गर्व है और संतोज के भाव है आखिर भारत को इसी दिन की तो प्रतिक्सा थी भाव विभोर कर देने वाली इस दिन की प्रतिक्सा में लगभग पांच सताब्दि बतीत हो गई दर्जनों पीडियां अधूरी कामला लिए इस धराधाम से साकेत धाम में लीन हो गई किन्तो प्रतिक्सा और संगर्स का करम सतत जारी रहा सिराम जनभू में संभूत अबिश्व में पहला ऐसा अनुठा प्रकंडर होगा जिसमें किसी राष्ट के बहुत संक्यक समाज ने अपने ही देश में अपने अराध्य के जनमस्थली पर मंदिर निर्माण के ले इतने वर्सों तक और इतने अस्तरों पर लड़ाई लड़ी हो संतों, सन्यासियों, पुजारियों, नागाओं, निहंगों, बुद्धी जीवियों, राजनेताओं, जन्जातियों, सहीद समाज के हर वर्गने जाति पाति, विचार दर्सन, उपासना पद्दतिसे उपर उठकर के राम काज के लिए स्वयम को सर्ग किया अंततह वसुप आउसर आ ही गया, जब कोटी कोटी, आस्तावानों के त्याग और तब को पूर्टा प्राप्त हो रही है आज आत्मा परफुलित है, इस बात से कि मंदिर वही बना है, जहां बनाने का संकल्प लिया था संकल्प और साधना की सिद्धि के लिए, हमारी प्रतिक्सा की इस समाप्ति के लिए और संकल्प की पूर्टा के लिए, आधनिये प्रधान मंत्री से नरेंदर मोदी जी का हिर्दै से आभार और अभिनंदन माने प्रधान मंत्री जी, 2014 मैं आपके आगमन के साथी भारतिय जन्मानस कह उठा था कि मोरे जिय भरोस दिड़ सोई, मिलही राम सगुन सुब होई, अभी गर्वग्रे में बैदिक विधी स्पिधान से राम लला के बाल विग्रह के प्राण प्रतिष्टा को हम सब साक्सी बने हैं, अलौकिक छवी है, हमारे प्रभु की बिल्कुल वेसे ही, जैसे तुलसी दाशजी ने कहा, कि नवा कंज लोचन, कंज मुख, कर कंज पद कंजारुनम धन्य है वज सिल्पी, जिसने हमारे मन में बसे राम की स्चवी को मूर्त रूप प्रदान किया है बिचारों और भावनाओं की बिहलता के बीच, मुझे पूज संतों और अपनी गुरु परंप्रा का पुर्णे स्मरण हो रहा है आज उनकी आत्मा को असीन संतों सरानंद के अनभूती हो रही होगी जिन परंप्राओं की पीडियां सिराम जन्भू में उक्तियक में अपनी आहुती दे चुकी है उनकी पावन इस मिर्थियों को मैं यहां पर कोटी-कोटी नमन करता हूँ सिराम जन्भू में महायग्यन केवल सनातनास्ता और विश्वास की परिक्सा का काल रहा बलकि संपूर्ण भारत को एकात्मता के सूत्र में बांधने के लिए राष्ट की सामिक चेतना जाग्रण के धे में भी सफल सिद्धुवा है सदियों के बाद भारत में हो रहे इस चिर्प्रतिक्सित नौबिवान को देख अयोध्या समेथ पूरा भारत का वर्तमान आनंदित हो उठा है भाग्यवान है हमारी पीड़ी जो इस राम काज के साक्सी बन रहे हैं और उससे भी बड़ भागी हैं वो जिनोंने सर्वस्व इस राम काज के लिए समर्पित किया है और करते चले जा रहे हैं जिस अयोध्या को आउनी की अमरावती और धर्ती का वेकुंड कहा गया वो सद्यों तक अब सिप्त थी उपेक्सित रही सुन्योजित त्रिस्कार जेलती रही अपनी ही भूमी पर सनातनास्ता पद्दलिध होती रही चोटिल होती रही किन्तुराम का जीवन हमें सैयम की सिखसा देता है और भारतिय समाज ने सैयम बनाई रखा लेकिन हर एक दिन के साथ ही हमारा संकल्प और भी दिड़ होता गया और आज देखे पुरी दुनिया अयोध्या के वैभाव को निभार रही है हर कोई अयोध्या आने को अतुर है आज अयोध्या में त्रेता युगीन वैभाव उतर आया है दिख रहा है यह धर्मनगरी विश्व की सांस्कृतिक राजधानी की रूप में प्रतिष्ठित हो रही है पुरा विश्व दिब्ब्य और भब्य योध्या का साकसातकार कर रहा है आज जिस सुन्योची त्यम्ती ब्रकति से योध्या पुरी का विकास हो रहा है वह प्रधान मंत्री जी के दिड़ संकल्प इच्छा सकते और दूर द्रिस्टा के बिना संभव नहीं था कुछ वर से पहले एक कल्पना से परे था कि अयोध्या में एरपोर्ट होगा यहां के नगर के भीतर चार लेन की सड़के होंगी सर्यूजी में कुरूच चलेंगे अयोध्या की खोई गर्मा वापस आएगी लेकिन मित्रों डवल इंजन की सरकार के प्रियास से आज आप सब के सयोग से सब साकार हुआ है सांस्कृतिक अयोध्या, आयुस्मान अयोध्या, स्वच्छ अयोध्या, सक्सम अयोध्या, सुरम्य अयोध्या, सुगम्य अयोध्या, दिव्य अयोध्या और भव्य योध्या की रूपे पुन्डधार के लिए हजारों करोड रुपे वर्तमान में यहां पर भौतिक विकास के लिए लग रहे हैं राम जी की पेड़ी, नया घाट, गुपतार घाट, ब्रम्म कुंड, भरत कुंड, सूरज कुंड, विभिन कुंडों के काया कल्प, संग्रक्षन, संचालन, रख रखाओं के कारे हो रहे हैं रामेण परंपरा की कल्चर में पिंक कराई जा रही है राम बंगमन पत पर रामेण वीथिका का निर्मान हो रहा है नई अयोध्या में पुरातन संस्कृति और सब्वेता को संग्रक्षन तो होई रहा है भुष्यकी जरुपतों को देखते हुए आधनिक पैमाने के अंसार सभी नगरिये सुपधाएं भी विक्सित हो रही है इस मोक्सदाइनी नगरि को आधनिये प्रधान मंत्री जी के पेणा से अब सॉलर सीटी के रूप में भी विक्सित किया जा रहा है पूरी अयोध्या में विश्व के सनातन आस्तावानों, संतों, प्रेटकों, सोधार्तियों जिग्यास्यों के प्रमुक केंद्र के रूप में इसे बनाने की और इसे अग्रसर किया जा रहा है यह एक नगर या तीर्थवर का विकास नहीं है, यह उस विश्वास की विजय है, जिसे सत्य में वो जैते की रूप में भारत के राजचिन्न मेंगिकार किया गया है यह लोक आस्ता और जन विश्वास का विजय है, भारत के गौरव की पुनरप्रतिष्टा है अयोद्या का दिब्य दिपोत्सव नए भारत की सांस्कृतिक पैचान बन रहा है और सिर्थ राम लेला की पुनरप्रतिष्टा का समारोब भारत की सांस्कृतिक अंतरात्मा को संप्रस की एक अविव्यक्ति सिद्ध कर रहा है सिर्वाम जन्भुई मंदिर की अस्थापना भारत की सांस्कृतिक पुनर जागनन का अध्यात्मिक उनुस्थान है यह राष्ट मंदिर है निसंदे सिर्वाम लिला विग्रह की प्रांट पर्तिष्था राष्टि ये गौरव का एक एत्यासिक आउसर है निश्चिंत रहिए प्रवराम की किरपास से अब कोई अयोध्या की परिकर्मा को बाधा नहीं बन पाएगा अयोध्या की गलीओं में अब गोलीओं की गड़़्-गड़ा हट नहीं होगी करव्यू नहीं लगेगा अपे तो यहां दिपत्सो रामोच्सो और यहां की गलियों में इसी राम नाम संकृतन से यहां की गलियां गुझाए मान होंगी क्योंकि अवद पुरी का मैं राम लला का बिराजना राम राज्य की इस्थापना की उद्गोषणा भी है रामराज्य बैठे तिरलो का हरसित भये गये सब सोका रामराज्य भेदभाव रहित समरत समाज का द्योतक है और हमारे सस्री प्रधान मंत्री जी की नीतियों, बिचारों और योजनाओं का अधार है भव्य दिव्य राम जनभुमी मंदिर के स्वपन को साकार रूप देने में योगदान देरने वाले सभी वास्तुविदों, अभियंताओं, सिल्पियों और सिराम जनभुमी तीर्त छेतर न्यास के सभी पदादिकारियों को हिर्दै से धन्यबाद, पुना आप सभी को राम लला के बिराजने की इस एथियासिक पूने घड़ी की बधाई आदरिय प्रधान मंत्री जी, आदरिय सरसंग चालक जी, माने राज्यपाल महोदिया और आप सभी महानुभाओं का में एक बार फिर से, हिर्दै से स्वागत और विनंदन करते वे हम सब जो संकल्प पुरोजों ने लिया था, उसकी सिद्धी की भी सभी को बधाई देते वे प्रवु के चर्णों में एक बार पुना नमन करते वे पुरे प्रदेश और देश्वास्यों को आज कि इस रामत्सों के उसर पर कोटी-कोटी बधाई और अमिनंदन देते वे अपनी बाणी को बिराम देता हूँ जैजै सीताराम राष्ट्री एसोइंस्विक संग के सरसंग चालक डक्टर मोहन राव भागवजी आधर्णिय प्रधान मंत्री जी उत्तर प्रदेश के आधर्णिय मुख्य मंत्री जी आधर्णिय राज्यपाल महुदया देश के आज विद्यमान सभी पंथ संप्रदायों का प्रतिनी जित्व करनी वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण झाल